वेल्कम टू माई चैनल मैं हुआ शक तो आज मैं आपके लिए फीर से कलास 10 का दो चारवाले रहके समी करन लीनियर इक्वेशन इन टू वैरेबल्स का कोस्टन्स लाया हूं इसमें मैं आपको चार तीन विधी बता दिया हूं तुलनात्मक विधी परतस्थापन विधी लु सकते हैं और सेम को मैंने सॉलूसन किया हूं ताकि सेम अंसर भी आ रहा है और आपको संतुष्टी हो जा रहा है हां जो बता रहे हैं सर यानि कि ठीक बता रहे हैं तो इस तरह से मैं यह तीनों विधी बता दिया हूं सबसे आसान आपको लुपतिकरन विधी रहता है सबसे देख रहता है अब मैं आपको बताता हूं वज्री गुनन विदी यानिक देखा जाए इस मेठड में सबसे हाड अगर देखा जाए तो थोड़ा कम्पिलिकेटर टैप का है वज्री गुनन विदी हर किसी को बांज कर जाता है तो मैं आपको बहुत ही एजिए से बताने और यही सेम कोस्टन है जब बताऊंगा तो एक से और वाई कमान सेम जैसे कि फर्स्ट और सेकेंड में थाड़ में तीनों जो अंसर आने वाला है तो यह वीडियो को बिना देर के स्टार्ट करते हैं वीडियो को सुरुच लेकर आखिर तक देखिए आपको बहुत आसानी से स इक्लिक्येशन करना यह तो इसके लिए जैसे कि मालने एक्सरेत। चाला आटा लेकिन आपको करना.. चले मैं जब सवाल दूँगा तो बताएंगे आपको फिर डिएकर डिएक्स और एवाई पलस एफ बराबर जीरो ये दोनों एक्वेशन अगर रहेगा तो इसका सबसे पहले एक फर्मूला दिया हुआ इस फर्मूला के बेसिक पे ही हम बनाएंगे अब देखिए एक्स का जब वैलू निकालेंगे तो एक्स का निकालेंगे तो देखिए एक्स का ज़ाब देते हैं इसका फर्मूला कैसे बना बी एफ बी को एफ से गुना करेंगे माइनस करेंगे फिर सी को ए से करना करेंगे मैंस करेंगे और एे एक को एक से गु上 करेंगे और फिर इसको बाट फिर दब करना है तो बी को एक से बोड़ से करना है और इसको ऐसेा करेंगे और हमारा वाइन करना है तो आप झाल juvenile सी को D से करेंगे, A को X से करेंगे, तो यह में धूझ समझ लिजे हैं तो एक को E से करेंगे और B को D से यहाँ पर गुना करेंगे तो हमारा आंसरा जागा, जैसे कि यहाँ पर आपका सवार यहाँ पर है, 2x plus 3y equal to 19 3x plus 4y equal to 26 तो आप देखें कि इस रूप में नहीं है ना ये रूप में नहीं है इसको हमको बनाना पड़ेगा क्या करेंगे 19 को इधर ले चला जाएंगे 2x plus 3y plus इधर जाएंगे क्या बन जाएगा minus 19 equal to 0 इसको भी सेम करेंगे 3x plus 4y 26 इधर जाएगा तो minus 26 equal to 0 तो आपका ये अब इस रूप में आ गया देखेंगे एकस बी एकस देखेंगे xy ओके xy यहां देखेंगे a b c d e f इस तरह से आप माल लेंगे a b c d e f a b c d e f यहाँ पर यहाँ पर फर्मूला आपका आपका बैठा हूँ है इस तरह हम बनाएंगे यहाँ पर देखें क्या x से बरावर यहाँ पर पहले बैठा लेंगे है तो आपका देखेंगे इसमें b कहाँ देखी a b c d e f तो यहाँ पर b है और यहाँ पर f है यहाँ इसको जापेंगे और यह दोनों से गुना करेंगे तो 20 को तीन से गुना करेंगे तो 20 का चपऩ 26 को 17 28 मग पलस मैनस सवाल का है माइनस तो हमाइनस लिख देंगे जैसे दिया रहे ह dig उसे लिख देंगे खेंगे s e 25 हमारा देखीए है simusic 26 होता है 26 अब पलश मैनस जब नीस चोक करेंगे तो इसका निसान भी गुना करेंगे चाहँ देखे पलस में है आईए मैनस पलस मैनस मैनस तो यहाँ पे मैनस 76 लिखेंगे पैसे गेर के लिखेंगे तो यह मैनस पहले सवाल वाला फर्मूला वाला मैनस है अब वाई का निकालेंगे y का निकालेंगे तो यहाँ पर क्या करेंगे y वाला जाप देंगे यहाँ पर और यहाँ पर c को d से गुणा करें c यहाँ पर कौन हमारा है c को d से गुणा करेंगे तो यहाँ पर देखें c यहाँ पर है और d यहाँ पर है तो यहाँ प्लस माइनस पलस माइनस उनिस्तिया उनिस्तिया संतावन तो है पर माइनस संतावन यहाप लिख लेते हैं फिर आपका फिर माइनस दिया हो तो फिर माइनस इस तरह लिखेंगे ए एफ तब फिर इसको जापेंगे और ए यहाँ पर है और एफ इधर है कैंट दुछ एक इस जो है नहीं था फ 2 पह जो है आपको एक से कर आ तक MA preciso ॏ तो यह क्या है मैनस ठलज स्पनी टिए 10 एक अधियंगा किरीफ tomorrow 9 से घटाएगा तो जो क्या बताएगा मैनस 1 सी बताएगा अब देखे यह बोल्रा कि यह अपने आप में इसके बराबर है और यह अपने आप में इसके बराबर है यह जो इसके बराबर भी है यह इसके बराबर भी है यह इसके बराबर भी है अब देखे हम क्या करेंगे हमको एकस का वैलू निकलना है तो क्या यह दोनों बराबर करेंगे तो एकस का वैलू निकलेगा कैसे माइनस टू गाके साली हुटज़ ऑंस टू टु माइनस टू हुट jयोंगा यहां पर गठाएंगे तो मानिस फाइफ यहां पर तो वन बाई मानिस वं लेक्फ़ा करेंगे एक सेमाइ Lesson 2 सीकूल टू एक वह थे तू आ गया भी जिसके लेते हैं य ब्रावर मैनस 5 य ब्रावर मैनस 5 ऐहाँ पर य ब्रावर M-5 खुट जब यहाँ फिर देकि मैंस मेंस कट जियागा तो आई ठिंक आपको ये कुछिशन बहुत ही जिसे स्मel ऐ आ गया बस आपको कुछ नहीं करना है यह अगर फरूमुल अगर आपके दिमाग में आ जाएगा तो आराम के करना कैसे करना तर प्रूमुली निकलने तो इसको जाब देंगे निकलना तो वा यह को जाब देंगे औ कर सकते हैं यहां को इसको एक दूस्ते को बराबर करें कि व मेरे के चाहें तो आप इस वीडियो को रिविजन करें चुकि एक्जाम में इस वीडियो से एक ने कोस्टन आता है तो मैं उमीद करता हूं कि आप नहीं फशेंगे आप जरूर इसको बना लेंगे तो अगर आप शुरू से आखिर तक नहीं वीडियो देखें हैं और जो बाकी वीडियो मैं डाला हूँ सभी को आप जा करके देख लिए तो मेरी वीडियो आपको कैसी लगी है आपको अच्छा लगी है तो आप इसे लाइक करना और नए है तो चैनल को सब्सक्राब भी कर लिजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए ताकि इसका भी उसको फायदा हो जाए मिलता हूं मैं आपको नेक्स टूडियो में डाइट शाल थैंक्यो एवरिवन